हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं कि किस तरीके से इंटरनेट से आप टर्म टू के Sample Papers को डाउनलोड कर सकते हैं। इंटरनेट पर अगर आप term two sample paper search करते हैं तो गूगल में ये रिजल्ट आपको स्क्रीन पर मिलते हैं। पहला रिजल्ट तो CBSE एकेडमिक वेबसाइट का ही है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है CBSE की। उसके बाद बाकी और भी बहुत सारे रिजल्ट्स आपको इंटरनेट पर मिलते हैं जिनमें टर्म टू सैंपल पेपर के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। तो let's see कि ये वेबसाइट्स कितनी यूजफुल हैं और कैसे आप इनसे CBSE के Term 2 Sample Papers को डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहला लिंक जो CBSE के ऑफिशियल वेबसाइट का है उसको पहले देख लेते हैं। इसमें CBSE की तरफ से जो ऑफिशियली एक सैंपल क्वेश्चन पेपर और उसकी मार्किंग स्कीम दी गई है वो यहाँ डिस्प्ले में है। तो CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट से एक सैंपल पेपर और उसकी मार्किंग स्कीम आप बड़े आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। अब दूसरे लिंक पर जाते हैं। इस लिंक पर CBSE के सैंपल पेपर आ गए, इस बात की इन्फॉर्मेशन दी गई है। अगर मैं इसको पूरा ड्रिल डाउन करता हूं तो कहीं पर भी CBSE के एक्चुअल Sample Papers आपको नहीं मिलते हैं, बस केवल उसके बारे में इन्फॉर्मेशन देख करके इस वेबसाइट ने छोड़ दिया है। दूसरी वेबसाइट को देखते हैं जिसमें CBSE सैंपल पेपर के बारे में बात की गई थी। ऊपर और नीचे काफ़ी सारी एडवर्टीजमेंट इसमें आपको दिखती हैं। इन एडवर्टीजमेंट के बीच में इन्होंने CBSE का सर्कुलर दिया है और उसके बाद इन्होंने CBSE के ऑफिशियल सैंपल पेपर की लिंक यहाँ पर प्रोवाइड कर दिए हैं। यानी इनके पास देने के लिए कुछ भी नहीं है। जो CBSE के ऑफिशियल वेबसाइट में Sample Papers मिल रहे हैं बस वही लिंक आपको इस वेबसाइट में मिल रहे हैं। इसके अलावा कोई भी एडिशनल सैंपल पेपर आपको इस वेबसाइट में नहीं मिल रहा है। अगली वेबसाइट देखते हैं। इनमें भी हमें लगभग लगभग यही हाल देखने को मिल रहा है और यहाँ पर भी Sample Papers में वही CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट में जो Sample Papers दिए गए हैं उनके लिंक आपको प्रोवाइड कर दिए, यानी टर्म टू के Sample Papers इन तीन वेबसाइट्स में अभी अब तक हमें देखने को नहीं मिले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये चौथी वेबसाइट है, काफ़ी पॉपुलर वेबसाइट है और इन्होंने भी CBSE सैंपल पेपर के बारे में बात की है। राइट लेफ्ट ऊपर नीचे टॉप बॉटम चारों तरफ ऐड ही ऐड हैं और इन ऐड के बीच में आपको Sample Papers के लिंक मिल रहे हैं। अगर इन लिंक को ध्यान से देखेंगे तो ये भी आपके CBSE ऑफिशियल वेबसाइट में दिए गए Sample Papers के ही लिंक हैं। इसका मतलब यह है कि CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट में दिए गए सैंपल पेपर के अलावा आपको टर्म टू के Sample Papers कहीं पर भी नहीं मिल रहे हैं। अब हम चलते हैं एक और वेबसाइट जिसको हम कहते हैं myCBSEguide। इस वेबसाइट के होम पेज पर ही अगर आप Student Dashboard पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर मैंने क्लास ट्वेल्थ को सिलेक्ट किया है। क्लास ट्वेल्थ में लेट्स ली हम मैथमेटिक्स ले लेते हैं और मैथमेटिक्स में आप देखेंगे यहाँ पर दे रखा है CBSE sample papers. अभी CBSE sample papers पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला जो लिंक है वो है CBSE term two sample paper. ये CBSE के जो ऑफिशियल वेबसाइट में दिया गया सैंपल पेपर है वो है। उसके अलावा इन्होंने ग्यारह सैंपल पेपर और भी दिए हैं। इस तरह के अलग अलग सैंपल पेपर आपको CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट के अलावा बाकी जगह पर नहीं मिल रहे हैं और ऑफिशियल वेबसाइट में भी केवल एक ही सैंपल पेपर आपको मिल रहा है। तो ठीक उसी पैटर्न पर यहाँ पर काफ़ी सारे Sample Papers बनाए गए हैं। अगर मैं इसको डाउनलोड एज पीडीएफ करता हूँ तो ये पीडीएफ फॉर्मेट में आपके सामने स्क्रीन पर आ जाता है। तो CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट में जिस तरीके के सैंपल पेपर दिया गया उसी पैटर्न पर बेस्ड बहुत सारे सैंपल पेपर आपको myCBSEguide के ऐप में मिल रहे हैं।
और अगर मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ सैम्पल पेपर के जस्ट नीचे तो उसका कंप्लीट सॉल्यूशन भी यहाँ पर इसी सैम्पल पेपर के अंदर दिया गया है। इस तरीके से myCBSE के Student Dashboard के अंदर आप न केवल सैम्पल पेपर्स बल्कि revision notes, NCERT solutions, important questions, NCERT exemplar के सॉल्यूशन, पिछले सालों के questions, videos, chapter wise test papers और ऑनलाइन टेस्ट भी एक्सेस कर सकते हैं। अगर मैं चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर पर जाऊं तो यहाँ पर भी पांच टेस्ट आपको दिए गए हैं। हर चैप्टर से चार पांच चार पांच टेस्ट दिए गए हैं। उन टेस्ट में क्वेश्चंस हैं, उनके सॉल्यूशंस हैं और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट भी मिलते हैं जिनको आप ऑनलाइन अटेम्प्ट कर सकते हैं और अपना स्कोर भी वहीं पर देख सकते हैं। इस तरीके से यहाँ स्टार्ट टेस्ट पर क्लिक किया और यहाँ पर इनको ऑनलाइन अटैम्प्ट भी आप कर सकते हैं और सबमिट करके अपना स्कोर भी चेक कर सकते हैं। myCBSEguide Student Dashboard में न केवल आपको बहुत सारे सैम्पल पेपर मिलते हैं बल्कि आपको online test, chapter wise test papers, revision notes, पिछले सालों में पूछे गए क्वेश्चंस, वीडियोस और NCERT Solutions भी मिलते हैं। तो इधर उधर बहुत सारी वेबसाइट्स में भटकने से अच्छा है कि आप किसी एक ऑथेंटिक वेबसाइट को फॉलो करें जहां पर बहुत सारे सैम्पल पेपर्स, बहुत सारा स्टडी मटेरियल आपको पढ़ने को मिल सकता है। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए आप myCBSEguide का चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.